हेलो फ्रेंड्स, मैं Jyoti Bhati से तो स्वास्थ्य चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन पर भी क्लिक करें मेरी हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, लड़कियाँ चेहरे को खूबसूरत और साफ रखने के लिए क्या कुछ नहीं करती। वह जितना ध्यान अपने चेहरे को निखारने में करती हैं उतना ध्यान कोहनी और घुटनों पर नहीं देती। घुटनों और कोहनी का कालापन आपकी पर्सनैलिटी को ख़राब कर देता है, लेकिन इसे निखारना कोई मुश्किल काम भी नहीं है। इसके लिए आपको महंगे प्रोडक्ट खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको कोहनी और घुटनों के कालेपन को दूर करने का अमेजिंग नुस्खा बताऊंगी। दोस्तों, लंबे समय से ध्यान न देने के कारण यदि आपकी कोहनी और घुटने काले होने के साथ साथ उस पर पपड़ी आ गई है तो इसके लिए यह सबसे बढ़िया उपाय है। इसे इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले कोहनी और घुटनों पर एलोवेरा जेल लगाकर सूखने दें। फिर एक चम्मच बेकिंग सोडा में एक चम्मच दूध मिक्स करके पेस्ट बना लें। अब एलोवेरा जेल सूखने के बाद इस पेस्ट को कोहनी और घुटनों पर तब तक लगाकर मसाज करें जब तक यह सूखकर गिरने ना लगे। इसके बाद कोहनी को ठंडे पानी से धो लें। इस नुस्खे को वीक में तीन बार अप्लाई कर सकते हैं। इस नुस्खे से कोहनी और घुटनों का रंग जल्दी साफ हो जाएगा। आप रात को सोने से पहले कोहनी और घुटनों को साफ करने के लिए नींबू का टुकड़ा रगड़ें। नींबू क्लींजर का काम करता है। इसके अलावा आप कोहनियों पर प्याज का रस लगाकर भी सो सकते हैं। यह भी बहुत इफ़ेक्टिव तरीका है कोहनियों को कालापन दूर करने के लिए। फ्रेंड्स, वीडियो बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ लाइक व शेयर करें। Thanks for watching my video.